अमेरिका के फ्लॉरिडा में एक महिला का डिलिवरी वैन से बाहर निकलने का विडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद एक एमेजॉन ड्राइवर को निकाल दिया गया है 12 सेकंड के विडियो को डाइलिन हुक ने शूट किया था जिसने देखा कि एक महिला सड़क पर खड़ी एक वैन से बाहर निकल रही है विडियो में फ्लॉरिडा में बीच सड़क पर खड़ी एमेजॉन वैन को देखा जा सकता है कुछ सेकंड बार देक काले रणकी पोशाक में एक महिला को वैन में पीछे के दर्वाजे से बाहर निकलते देखा जाता है जिसके बाद लोगों द्वारा ये अनुमान लगाया जा रहा है कि अंदर क्या चल रहा है डिलिवरी करने वाले को दर्वाजा खुला रखते हुए देखा गया क्योंकि महिला को वैन से बाहर निकलते हुए पकड़ लिया गया था एमेजॉन डिलिवरी एजेंट अक्सर अच्छे या बुरे कारणों से सुर्खियों में दिख जाते है हाल ही में एमेजॉन डिलिवरी वैन के एक टिक टॉक वीडियो ने भारी संख्या में व्यूज बटो रहे है वीडियो में एक महिला को एमेजॉन डिलिवरी वैन के पिछले दर्वाजे से बाहर निकलते हुए देखा जा सकता है जिससे नेटिसन्स के बीच अटकले लगाई जा रही है कि वहाँ क्या चल रहा था। दुर्भाग इसे डिलिवरी एजेंट का वाइरल विडियो एमेजॉन के एड्मिनिस्ट्रेशन तक पहुँच गया और उसे बरखास्त कर दिया गया। फॉक्स निउस की एक रिपोर्ट के अनुसार कंपनी के प्रवक्ता मारिया बेशौट्टी ने कहा कि ये हमारे डिलिवरी पार्टनर्स और उनके ड्राइवर्स के लिए हमारे हाई स्टांडर्स को नहीं दर्शाता। अनादीकरत व्यक्तियों को डिलिवरी वाल में प्रवेश करने की अनुमती को पॉलिसी का उलंखर माना जाता है। और ड्राइवर अब हमारे साथ कार्यस तर नहीं है। कुछ समय पहले एक और Amazon ड्राइवर परसन को महिला के वेश में कपड़े पहने और बात्रूम में महिला और लड़कियों की तस्वीरे क्लिक करने क्या रोप में गिरिफतार किया गया था। वीडियो को ट्विटर पर एक सब्ता पहले 25 अक्टूबर को I Seen It नाम के एक यूजर ने एक कैप्शिन के साथ साजा किया था। Amazon डिलिवरी ड्राइवर कुछ अलग है। वीडियो पर प्रतक्रिया देखते हुए, नेटिजन्स ने रहसे मई, महिला और वैन में होने वाली खटनाओं के बारे में अपनी अपनी राय रखी।